इस वीडियो में हम कक्षा 10 grih vigyan modal paper का 2024 का जो मॉडल पेपर है उसका पूरा सोल्यूशन बताने वाले हैं, यानी कि आपको पूरा हल बताएँगे। और देख सकते हैं कि सेम ऐसा ही आपका पेपर आएगा, जो यदि आप इस मॉडल पेपर को तैयार कर लेते हो तो 2024 बोर्ड में सेम ऐसा ही आपका बिल्कुल इसी पैटर्न पर पेपर आने वाला है। और इससे मोस्टली क्वेश्चन आपके 2024 बोर्ड एग्जाम में फंसेंगे भी। देख सकते हैं हम पूरा सोल्यूशन बताएँगे कि कैसे क्वेश्चन आंसर को लिखना है, यहाँ पर ये सारी चीज़ें कैसे हेडिंग बनाना है, सारी चीज़ें बताएंगे, पूरा आपको सोल्यूशन बताएंगे। और प्लस में जो आपका ओ एम आर सीट होता है उसको कैसे भरना है, सारी चीजें बताएंगे। तो बस वीडियो को एंड तक देखना। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये भी बताएंगे कि आपको कवर पेज को कैसे फिलअप करना है, ओ एम आर सीट कैसे भरना है, इन सब का बेस्ट तरीका भरने का क्या है, सब कुछ बताऊंगा। और सब कुछ बताऊंगा। और यदि आप पढ़ने में कमजोर भी हैं तभी आप ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। कौन सी ऐसी ट्रिक है जिसको लगा लेते हो तो ट्रिक बताऊंगा, बेहतरीन ट्रिक। तो जानने के लिए बस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सबसे पहले ये है आपका ओ एम आर सीट और ये देखिए ये आपका है जो कि कवर पेज है। इसी पर मैं यहाँ पर इसके अंदर ये जो है सोल्यूशन पूरा करके लाया हूँ, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए ये है आपका जो है क्या है आपका मॉडल पेपर जो है grih विज्ञान का है, grih विज्ञान 2023-24 का मॉडल पेपर है। देखिए अच्छे से इसको देखिए। सबसे पहले यहाँ पर आपका जो समय मिलता है इसमें तीन घंटे पंद्रह मिनट का रहता है और पंद्रह मिनट जो होते हैं प्रश्न पत्र आपको पढ़ने के लिए दिए जाते हैं। तो इसको अच्छे से पढ़िए ध्यानपूर्वक, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर इसको अच्छे से पढ़िए। सबसे पहले खंड अ में आपके जो आते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते हैं। तो बहुविकल्पीय प्रश्न सबसे पहला क्या है कि निम्न में से सुरक्षित चेक है। तो सुरक्षित चेक कौन सा माना जाता है, जो क्रॉस चेक है उसी को हम सुरक्षित चेक मानते हैं, ठीक है ना। तो इसको ओ एम आर सीट पर कैसे भरना देख लीजिए। सबसे पहले ये सारी चीजें आपको ओ एम आर सीट में पहले से ही बोर्ड द्वारा दी रहेगी। जो आपका ये इसका जो आपका कौन सा सही था, बी सही था, तो बी सही था तो इस बी को क्या करेंगे कि अच्छे से हम ब्लैक कर देंगे, ठीक है ना। जो बी सही था तो बी को ब्लैक कर देंगे। अब देखिए बी को ब्लैक करने के बाद यहाँ पर भी नीचे यहाँ पर भी पहले का बी सही था तो यहाँ पर हम बी लिख देंगे, ठीक है ना। बस यही चीजें करना है ओ एम आर सीट में और यहाँ पर अपना हस्ताक्षर कर देना है और बाकी कुछ नहीं करना है। एक यहाँ पर भी हस्ताक्षर कर दीजिएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर पेपर का कोड भरना होता है, जो भी आपके पेपर का कोड है बस वो चीजें यहाँ पर भर दीजिए और यहाँ पर भी पेपर का कोड भर दीजिए। बस यही चीजें ओ एम आर सीट में होती है, तो इसमें कोई खास नहीं है, बस आपको अच्छे से भरना आना चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद देखिए दूसरा नंबर कर रहा है, दूसरा नंबर क्या कर रहा है कि रोगी को ले जाने के लिए किसका प्रयोग करना चाहिए। तो रोगी को ले जाने के लिए जो प्रयोग करना चाहिए स्ट्रेचर का प्रयोग करना चाहिए। कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, चौथा वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अशुद्ध जल से होने वाला रोग है। बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट है कि अशुद्ध जल से कौन सा रोग होता है, आपको बताना अच्छे तरीके से। तो अशुद्ध जल से कौन सा रोग होता है, सभी ये सभी जो है पोलियो, पे, पेचिस और हैजा, ये सभी रोग जो होते हैं अशुद्ध जल से होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी, चौथा नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर अगला प्रश्न करें कि वॉशिंग मशीन से बचत होती है। वॉशिंग मशीन से किसकी बचत होती है? तो वॉशिंग मशीन से आपको बताना है किसकी, समय की, श्रम की, सर्व की या सभी की, तो सभी की बचत होती है। ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट हो जाएगा। चलिए यहाँ पर अगला देखते हैं, यहाँ पर इसको हम थोड़ा साफ कर देते हैं, ठीक है ना, साफ कर दिए। अब चलिए यहाँ पर अगला कर रहा है कि ठंडे स्पंज में क्या प्रयोग करना चाहिए। ठंडे स्पंज में क्या प्रयोग करना चाहिए आपको? बर्फ का पानी प्रयोग करना चाहिए। कौन सा? बर्फ का पानी। यहाँ पर चलिए अगला कर रहा है कि क्या कर रहा है कि वाटर फिल्टर में कोष्ठ होते हैं। वाटर फिल्टर में कितने कोष्ठ होते हैं? तो चार कोष्ठ होते हैं। कितने होते हैं? चार कोष्ठ होते हैं। चलिए अगला देखते हैं। अगला करें हैं मोती झरा का संप्राप्ति काल है। मोती झरा का संप्राप्ति काल कितना होता है? तो जो होता है 27 से 21 दिन तक होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, करें रुधिर की शुद्धि किस अंग में होती है? तो रुधिर की शुद्धि जो होती है आपके फुफ्फुस यानी कि फेफड़े में होती है। चलिए अगला करें भोपाल दुर्घटना किसका उदाहरण है? तो जो है वायु प्रदूषण का उदाहरण है, याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर अगला करें कि आठ से चौदह वर्ष की आयु में नाड़ी की गति होती है अस्सी से नब्बे होती है। कितनी? अस्सी से नब्बे। उसके बाद करें तलने की विधि है। तलने की विधि जो है गहरी है, यानी कि ज़्यादा हाई फ्लेम पर जो रहेगा आँच तभी वो कोई चीज़ तल पाती है, ठीक। चलिए यहाँ पर अगला करें कि प्याज की पुलटिस किस पर बांधनी चाहिए? तो जो बांधनी चाहिए फोड़ों पर बांधनी चाहिए। कहाँ पर? फोड़े पर, याद रखिएगा फोड़े पर बांधनी चाहिए। सब कुछ बताऊंगा, इसके बाद इसका जो लॉन्ग आंसर शॉर्ट आंसर सबका सोल्यूशन कॉपी पर बताऊंगा, तो उसको समझ समझने के लिए बस वीडियो को एंड तक देखते रहना। यहाँ पर चलिए अगला करा है तेरह नंबर की प्राकृतिक असंतुलन में कौन सी आपदा आती है? प्राकृतिक असंतुलन में सूखा भी पड़ता है, बाढ़ भी आ जाती है और बंजर भूमि भी हो जाती है, ये सभी हो जाता है। चौथा नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद कह रहा है सूती तंतु प्राप्त होता है, किससे प्राप्त होता है? तो जो होता है आपके वनस्पतियों से प्राप्त होता है। किससे? वनस्पतियों से प्राप्त होता है, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर अगला कह रहा है कि क्षय रोग के रोगी के भोजन में किसकी मात्रा अधिक होती है? क्षय रोग के जो रोगी होते हैं उसके भोजन में जो है प्रोटीन की मात्रा आपको अधिक देनी पड़ती है। किसकी? प्रोटीन की, याद रखिएगा। उसके बाद कह रहा है क्या कर रहा है देखिए अच्छे से। उसके बाद सोलह नंबर का रहा है, उसके बाद सोलह नंबर का है आदर्श बजट माना जाता है। किसको माना जाता है? जो है कि संतुलित को या घाटे को या बचत को या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो माना जाता है बचत को आदर्श बजट माना जाता है। चलिए यहाँ पर अगला कर रहा है सत्रह नंबर की चेचक रोग फैलता है। किससे फैलता है? तो जो है चेचक रोग जो आपका फैलता है किसके द्वारा फैलता है? वायु के द्वारा फैलता है। किसके द्वारा? वायु के द्वारा, याद रखिएगा हंड्रेड परसेंट। यहाँ पर अगला कर रहा है अठारह नंबर की भोजन कक्ष की देसी शैली में खाते समय खाना रखने के लिए कक्ष में होना चाहिए। क्या होना चाहिए? कुर्सी, टेबल, मेज, छोटी चौकी या पाटा। तो जो पाटा का प्रयोग करना चाहिए, एक पटे जैसा होता है उस पर खाना रख दिया जाता है और सभी लोग खाते हैं, तो पाटा का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर इसको इरेज करते हैं और अगला देखते हैं। अगला क्या करें, उन्नीस नंबर की शरीर की बाह्य स्तर पर पाए जाने वाले कंकाल को क्या कहते हैं? बाह्य स्तर यानी कि बाहरी स्तर पर पाए जाने वाले कंकाल को क्या कहेंगे? बाह्य कंकाल बोलेंगे।
जो है आपके केकड़ा होते हैं, तेलचट्टे होते हैं, उनके बाहरी कंकाल पाए जाते हैं, यानी कि बाह्य कंकाल पाए जाते हैं, और मनुष्य के अंतर कंकाल पाए जाते हैं, यानी कि चमड़े के अंदर कंकाल होते हैं, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर बीस नंबर में करा है कि श्वास गति एवं नाड़ी के गति में संबंध है, तो एक खंड ब आता है, देखिए पढ़िए खंड ब निर्देश प्रश्न संख्या इक्कीस से छब्बीस तक अति लघु उत्तरीय है, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर अधिकतम पच्चीस शब्दों में लिखिए।
चलिए यहाँ पर रेशियो।
यहाँ पर दो गुणे छह यानी कि बारह नंबर का है, छह प्रश्न करना है और प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का है। सबसे पहला करें कि लचीले बजट से क्या तात्पर्य है, तो आइए इसको देखते हैं कॉपी पर कि लचीले बजट से क्या तात्पर्य है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमने हेडिंग बनाया, कैसे हेडिंग बनाया, सबसे पहले ये खंड ब था यहाँ पर, तो हमने ऊपर ही लिख दिया खंड ब। उसके बाद ये अति लघु उत्तरीय प्रश्न था, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है अति लघु उत्तरीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय यहाँ पर हेडिंग बना दिया अच्छे से। और जो भी प्रश्न उत्तर है यानी कि इक्कीसवां नंबर प्रश्न है, तो हमने लिखा प्रश्नोत्तर इक्कीसवां, और प्रश्नोत्तर इक्कीसवां में पूछा किया गया था लचीले बजट से क्या तात्पर्य है, तो लचीले बजट से आपको तात्पर्य बताना है। तो देखिए प्रश्नोत्तर इक्कीस हेडिंग बनाया और कैसे लिखा कि लचीले बजट से, लचीले बजट से क्या तात्पर्य है, तो देखिए लचीला बजट जिसे परिवर्तनीय बजट के रूप में जाना जाता है, गतिविधि के स्तर में परिवर्तन के अनुसार परिवर्तन की अनुमति देता है। लचीले बजट को आमतौर पर आगामी अवधि के लिए बेहतर स्थिति का अनुमान लगाने के लिए लेखांकन अवधि से पहले पसंद किया जाता है। तो इसको अच्छे से आपको याद कर लेना है। लचीले बजट का इतना आप आंसर लिख देंगे तो आपका एकदम से बिल्कुल आपका कितना नंबर, दो नंबर मिल जाएगा। और गारंटी देता हूँ कि ये क्वेश्चन बोर्ड में हमेशा पूछता है और पूछेगा, इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन फंसेंगे, सेम ऐसा ही आपका पेपर आएगा बोर्ड का। अब चलिए यहाँ पर बाईसवां नंबर प्रश्नोत्तर, यहाँ पर बाईस नंबर में पूछ रहा है ओजोन परत का क्या महत्व है, तो यहाँ पर प्रश्नोत्तर बाईस लिखेंगे और बताएंगे ओजोन परत का क्या महत्व है। तो देखिए लिखा है कि ओजोन परत सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को संतानवे से निन्यानवे परसेंट अवशोषित करती है या पृथ्वी की सतह पर जीवन को विकिरण के हानिकारक स्तरों के संपर्क से बचाती है। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद तेईसवां नंबर में करा है कि माप लेने की दो विधियों के नाम बताइए, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कैसे, देखिए यहाँ पर प्रश्नोत्तर तेईसवां डालेंगे और यहाँ पर बताएंगे कि माप लेने की कौन सी दो विधियां क्या है। तो माप लेने की दो विधि यहाँ पर प्रश्नोत्तर तेईस में पूछा गया था, तो लिखेंगे कि वस्तु की कटाई एवं सिलाई के लिए व्यक्ति का माप लेना आवश्यक है, इसकी दो विधियां निम्न है, निम्न है। निम्न कौन सी है दो विधियां, सीने, केवल सीने अथवा छाती की माप लेना और दूसरा है विभिन्न अंगों का माप लेना। यही दो विधियों में लिख देंगे, याद कर लीजिएगा इसको अच्छे से, और बोर्ड में सेम ऐसे क्वेश्चन फंसेंगे भी। अब देखिए प्रश्नोत्तर यहाँ पर चौबीस नंबर क्या पूछ रहा है कि मोच किसे कहते हैं, तो यहाँ पर हम प्रश्नोत्तर चौबीस लिखेंगे और मोच में बताएंगे कि मोच किसे कहते हैं, कि किसी जोड़ के बंधन का फट जाना मोच कहलाता है। साधारणतः टखने, घुटने, रीढ़ की हड्डी तथा कलाई जैसे अंगों में मोच आती है। तो ये मोच के बारे में हमने लिख दिया, पच्चीस वर्ड में लिखना था, पच्चीस से तीस वर्ड में, तो हमने अच्छे से लिख दिया। उसके बाद करा है खड़े होकर भोजन पकाने से क्या लाभ है, पच्चीस नंबर में, ठीक है ना। खड़े होकर भोजन पकाने से क्या लाभ है, तो हम यहाँ पर प्रश्नोत्तर पच्चीस अच्छे से लिखेंगे और लिखेंगे खड़े होकर भोजन पकाने से निम्न लाभ है। पहला, गृहिणी के कपड़े खराब नहीं होते। दूसरा, बार बार उठना बैठना नहीं पड़ता है। तीसरा, भोजन परोसने में सुविधा होती है। ये तीन चीजें लिखेंगे, तीन चीजें बहुत अच्छे से आप याद कर लीजिएगा और इसी को लिख देंगे तो बोर्ड एग्जाम में आपके फुल मार्क्स मिलेंगे और ये क्वेश्चन आपके रिपीट भी करेगा बोर्ड में, देखना हमेशा।
अब देखिए यहाँ पर प्रश्नोत्तर छब्बीसवां क्या पूछ रहा है कि ठंडी सेक की दो विधियां बताइए। ठंडी सेक की दो विधियां, तो प्रश्नोत्तर छब्बीस हेडिंग बनाएंगे और लिखेंगे ठंडी सेक की विधियां निम्न है। ठंडी पट्टी, इस विधि में रोगी के शरीर के चारों ओर ठंडी पानी से भिगोकर निचोड़ा हुआ कपड़ा लपेट दिया जाता है। उसके बाद दो विधियां बताना है, तो दूसरा नंबर में लिखेंगे कि बर्फ की थैली, इस थैली को बर्फ रखकर, इस थैली में बर्फ रखकर माथे व सिर पर सेक करने से ठंडक मिलता है, ठीक है ना। तो ये दो विधि लिख दिया, अच्छे से याद कर लीजिएगा और गारंटी है कि ये पूछेगा ही पूछेगा बोर्ड एग्जाम में। तो देखिए यहाँ पर छब्बीसवां नंबर तक कंप्लीट हो गया। उसके बाद अगला निर्देश करा है, निर्देश प्रश्न संख्या सत्ताईस से इक्कीस तक लघु उत्तरीय है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर अधिकतम पचास शब्दों के अंतर्गत देना है और प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का है, पांच नंबर का प्रत्येक प्रश्न है, ठीक है ना। तो आपको 50 वर्ड के अंदर में देना भी है उत्तर। अब चलिए यहाँ पर सत्ताईसवां नंबर का रहा है कि कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन पोषक तत्व की सुरक्षा के उपाय। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि ये अति लघु उत्तरीय खत्म हो गया, तो उसके बाद ये लघु उत्तरीय शुरू हो रहा है, तो लघु उत्तरीय हेडिंग बनाएंगे। उसके बाद लिखेंगे प्रश्नोत्तर सत्ताईस और पूछा क्या गया था कि कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन पोषक तत्व की सुरक्षा के उपाय। तो लिखेंगे कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन पोषक तत्व की सुरक्षा के निम्न उपाय है। पहला, सब्जियों के पतले छिलके उतारना। दूसरा, भोज्य पदार्थों को ज़्यादा नहीं पकाना चाहिए। तीसरा करें भोजन को ढककर पकाना चाहिए। और चौथा करें आटे को यथासंभव चोकर सहित प्रयोग करना चाहिए, ठीक है ना। तो इससे आपके प्रोटीन और पोषक तत्व तो सुरक्षित पाए जाते हैं और आपके शरीर के लिए फायदेमंद भी ये होते हैं। चलिए उसके बाद अगला देखते हैं, यहाँ पर यहाँ पर अगला देखिए। उसके बाद ये भी करा कि पके हुए भोजन को बार बार गर्म ना करें, यानी कि एक बार भोजन पक गया तो उसको बार बार गर्म नहीं करना चाहिए। उसके बाद करें अधिक मिर्चा मसाला का प्रयोग से बचें। उसके बाद देखिए, उसके बाद करें शरीर में जल के कार्य बताइए। शरीर में जल के कार्य क्या है वो बताना है। तो देखिए प्रश्नोत्तर अट्ठाईस हमने लिखा और शरीर में जल के निम्न कार्य हैं, कौन कौन से हैं। शरीर की समस्त अपचायी क्रिया जल माध्यम में संपन्न होती है। रक्त का तरल भाग प्लाज्मा जो अंठानवे परसेंट जल ही होता है, पोषक पदार्थ, उत्सर्जी हार्मोन्स आदि का परिवहन का कार्य करता है। उसके बाद तीन नंबर में जल शरीर के ऊष्मा के एक समान वितरण में मदद करता है। उसके बाद अगला करा है कि जल शरीर के विषैले हानिकारक पदार्थों के उत्सर्जन में मदद करता है। तो ये जल के आपके कार्य हो जाए। तो देखिए हमने आज की इस वीडियो में केवल 28 नंबर तक ही बताया। अगर आप कमेंट करते हैं तो 29, 30 और 31 ये प्रश्न रह जाते हैं और लॉन्ग आंसर के भी दो प्रश्न रह जाते हैं, दो प्रश्न ये भी बता देंगे। तो वीडियो।